चलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है पुष्कर और ये है Samsung Galaxy Watch 6। Samsung Galaxy Watch 6 के लिए जो है ना हम कुछ एक्सेसरीज ऑनलाइन परचेज किए थे, वो सब कुछ हम आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे। इसमें कुछ प्रोटेक्टिव एक्सेसरीज है जैसे कि वॉच के लिए case एंड tempered glass. इसके अलावा और भी कुछ एक्सेसरीज है। एंड ये जो भी एक्सेसरीज है, अगर हमको इनका क्वालिटी अच्छा लगता है या फिर ये जिस पर्पस के लिए परचेज किया गया है उस पर्पस को ये सेटिस्फाई कर देता है, तो इनका लिंक हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे जहाँ से आप इसको परचेज कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले एक सैमसंग गैलेक्सी वॉच के लिए Charger Stand है और ये वॉच 5 सीरीज वाला Charger Stand है, बट Watch 6 सीरीज के चार्जर के साथ भी ये कंपैटिबल है। बट अगर आपके पास सैमसंग गैलेक्सी वॉच 4 है तो उसका जो चार्जर है वो इस Charger Stand में कंपैटिबल नहीं होगा, because यहाँ पे जो Watch 6 एंड Watch 5 सीरीज में जो वायरलेस चार्जिंग पैड मिलता है ना, उसका साइज छोटा है compare to Samsung Galaxy Watch 4 series में जो वायरलेस चार्जिंग पैड मिलता था उससे। तो आपके पास अगर Samsung Galaxy Watch 5 सीरीज का कोई smart watch है या Watch 6 सीरीज का कोई smart watch है तो उसके चार्जर के साथ ये कंपैटिबल होगा। फिलहाल इसको साइड में रखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे मेरे पास Spigen का ही ये एक liquid air case है जो कि specially Samsung Galaxy Watch 6 44mm के लिए है। एंड यहाँ पे एक tempered glass है जो कि दो का पैक है और ये तीनों ही प्रोडक्ट अमेजॉन से परचेज्ड है, कोई भी स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। आप चाहें तो Spigen के tempered glass के साथ भी जा सकते हैं अगर आपका बजट अलाउ करता है तो, because Spigen का जो Samsung Galaxy Watch 6 44mm का tempered glass है ना, वो 900 टू 1100 रुपीज़ के अराउंड मिलता है। एंड ये जो मेरे पास tempered glass है ये दो का पैक है जो कि अराउंड 300 रुपीज़ से कम में हमको मिला था। तो वन बाई वन सबको अनबॉक्स कर लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे tempered glass जो है उसको अनबॉक्स कर लेते हैं। तो हम जैसा कि आपको बताया कि यहाँ पे मेरे पास tempered glass का जो है ना दो का पैक है, तो यहाँ पे हम tempered glass अगर बाहर निकाले तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास दो tempered glass है। एंड जो क्लीनिंग किट दिया गया है वो भी यहाँ पे दो है। तो सारे ही एक्सेसरीज को हम क्विकली जो है ना अनबॉक्स कर लेते हैं ताकि एक बार थंबनेल जो है वो हम क्लिक कर पाएँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है Spigen का liquid air case. एंड इससे पहले ये जो liquid air case है ना, हम अपने Samsung Galaxy Watch 4 पे भी यूज किए हैं। तो Samsung Galaxy Watch 4 44mm का जो liquid air case था ये भी हम Samsung Galaxy Watch 6 44mm पे यूज कर सकते थे। फिटिंग में या फिर कटआउट जो भी है वो प्रॉपरली मैच कर जा रहा था। बट यहाँ पे अगर आप बैक साइड में देखेंगे ना तो एक आपको डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे Samsung Galaxy Watch 4 में जो liquid air case है यहाँ पे दो कटआउट दिया गया है प्रेशर वेंट के लिए। वहीं पे ये जो Watch 6 का liquid air case है इसमें जो कटआउट है वो अगर आप ध्यान से देखेंगे ना तो वो सिर्फ नीचे में दिया गया है। मतलब कि अगर हम Samsung Galaxy Watch 4 वाला liquid air case use करना चाहें तो उसमें प्रेशर वेंट के लिए जो कटआउट है वो ऊपर में भी है नीचे में भी है। तो Samsung Galaxy Watch 6 के साथ भी ये कंपैटिबल है। But Samsung Galaxy Watch 6 का जो liquid air case है ना, ये Samsung Galaxy Watch 4 के जो प्रेशर वेंट है उसको कवर कर देगा।
तो आई होप आप मेरा बात समझ गए होंगे कि जो Samsung Galaxy Watch 4 का liquid air case है वो Watch 4 as well as Watch 6 के लिए कंपैटिबल है, बट Watch 6 का जो specially design liquid air case है ये सिर्फ Watch 6 के लिए ही प्रॉपरली कंपैटिबल है। एंड इस Charger Stand को जो है ना फिलहाल के लिए साइड में रहने देते हैं, पहले इन दोनों प्रोटेक्टिव एक्सेसरीज को हम अपने Samsung Galaxy Watch 6 पे अप्लाई कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो tempered glass है इसको अप्लाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो क्लीनिंग किट मिलता है इसको ओपन करते हैं एंड यहाँ पे एक वेट वाइप है, तो वेट वाइप से फटाफट से हम अपने Samsung Galaxy Watch 6 को क्लीन कर लेते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे जो ड्राई क्लोथ मिलता है इससे इसको क्विकली क्लीन कर लेते हैं। इसके बाद भी अगर आपको कोई डस्ट दिखता है तो फिर आप इस डस्ट एब्जॉर्बर स्टिकर का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे tempered glass पे जो स्टिकर दिया हुआ है तो इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि tempered glass जो है वो प्रॉपरली लग गया है, कोई भी एयर बबल यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिल रहा है। अब फटाफट से जो ये liquid air case है इसको अप्लाई कर लेते हैं कि क्या ये जो tempered glass है इस liquid air case के साथ कंपैटिबल है या नहीं। तो इस liquid air case को अप्लाई करने के लिए जो दोनों रिस्ट स्ट्रैप है इसको आपको बाहर निकाल लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो liquid air case है ये भी हम जो है ना अपने Samsung Galaxy Watch 6 पे अप्लाई कर दिए हैं। एंड इस case को अप्लाई करने के बाद भी tempered glass में कोई भी एयर बबल वाला इशू जो है वो देखने के लिए नहीं मिल रहा है। एंड इस case के साथ जो है ना आपको एकदम प्रॉपर कटआउट्स मिलता है बटन्स के लिए, माइक्रोफोन के लिए, प्रेशर वेंट्स के लिए, स्पीकर ग्रिल के लिए। तो कटआउट्स एकदम प्रॉपर है। एंड अब हम यहाँ पे फटाफट से जो रिस्ट स्ट्रैप है इनको लगा लेते हैं। एंड Watch 6 सीरीज के साथ ये जो रिस्ट स्ट्रैप का बटन वाला मैकेनिज्म सिस्टम है ना ये बहुत ही ईजी कर देता है स्ट्रैप को लगाना निकालना। तो अब जो वॉच का लुक है ना वो थोड़ा सा बड़ा सा आ रहा है, जैसे मेरे Samsung Galaxy Watch 4 का आता था। अब जो नेक्स्ट एक्सेसरीज है वो है ये Spigen का Charger Stand, तो इसको भी हम फटाफट से अनबॉक्स कर लेते हैं। एंड यहाँ पे आपको इस Charger Stand के लिए एक यूज़र मैनुअल मिल जाता है जिसका कोई ज़रूरत नहीं है। Charger Stand आप देख सकते हैं इस तरीके से देखने के लिए मिलता है। एंड सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि ये जो एक्सेसरीज है ना ये कोई रिक्वायर्ड एक्सेसरीज नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि अगर आपके पास ये एक्सेसरीज नहीं रहता है तो आप इस वॉच के कोई फीचर को यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो अगर आप ऑफिस में हैं या फिर अपने डेस्क पे जो है ना एक थोड़ा सा क्लीन सा अच्छा सा लुक देना चाहते हैं जब आप अपने वॉच को चार्ज में लगाएं तो आप इस एक्सेसरीज को देख सकते हैं, बट प्राइस के हिसाब से ये हमको कोई भी इंपॉर्टेंट एक्सेसरीज नहीं लगता है। तो इस एक्सेसरीज को परचेज करना नहीं करना ये एक ऑप्शनल डिसीजन है, मतलब कि आप परचेज कर भी सकते हैं नहीं भी कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी इस चार्जर के बिल्ड का बात करें तो जो है ना सिलिकॉन मटेरियल का यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। नीचे में जो है ना एक नैनोटेक पैड है जिसके ऊपर एक फिल्म अप्लाइड है, तो इसको अगर हम निकाल देते हैं तो आप देखेंगे कि इस तरीके का है ये नैनोटेक पैड और इसको जो है ना आप डेस्क पे इस तरीके से रख सकते हैं। एंड ये जो नैनोटेक पैड है ये कोई एडहेसिव नहीं है, तो अगर आप क्लीन डेस्क पे इस तरीके से इसको रख देते हैं ना तो ये बहुत ही स्ट्रांगली, बहुत ही फर्मली आपके डेस्क पे चिपक जाता है, बहुत ही अच्छा ग्रिप आपको देता है। बट आप स्ट्रांगली इस तरीके से खींच के इसको निकाल सकते हैं। एंड जब ये नैनोटेक पैड गंदा हो जाए ना तो वापस से आप इसको वाटर से क्लीन करके फिर से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा बॉक्स में जो है ना इस तरीके का एक सिलिकॉन वाला पैड भी मिला था। अब ये सिलिकॉन वाला पैड कहाँ पे यूज़ होगा वो भी हम आपको वीडियो में आगे दिखा देंगे। एंड ऑब्वियसली ये Charger Stand है, तो यहाँ पे जो Samsung Galaxy Watch 6 का वायरलेस चार्जर है ना उसको आपको कुछ इस तरीके से इसमें लगा देना है। एंड यहाँ पे जो है ना दो साइड से कट बनाया हुआ है, तो जिस साइड से भी आपको इसको लगाना हो इस वायरलेस चार्जिंग पैड को आप इस तरीके से इसको यहाँ पे लगा सकते हैं। तो अगर आपको ये जो वायरिंग राइट साइड से हम किए हैं, अगर लेफ्ट साइड से करना हो तो लेफ्ट साइड से भी कटआउट है, इस साइड से भी आप कर सकते हैं। तो अब अगर हम अपने Samsung Galaxy Watch 6 को यहाँ पे चार्ज में लगाते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पे चार्जिंग जो है वो स्टार्ट हो चुका है। एंड इस तरीके से जो वॉच फेस है ना वो भी रोटेट हो गया है। तो एज अ डेस्क क्लॉक भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं वाइल चार्जिंग। अगर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले इनेबल कर देते हैं तो इस तरीके से आपको watch face as a desk clock दिखता रहेगा। या फिर इस तरीके से जो है ना आपको charging percentage and time show करता है, जो एक्सपेक्टेड टाइमिंग है फुल चार्ज का वो भी यहाँ पे शो करता है। तो आप एज अ डेस्क क्लॉक इसको यूज़ कर सकते हैं। एंड इस Charging Stand के साथ जो है ना आपको इस तरीके का लुक मिलेगा। बट यहाँ पे जो प्रॉपर चार्जिंग पोजीशन है ना वो थोड़ा सा ऊपर होना चाहिए, बिकॉज यहाँ पे वॉच जो है ना वो थोड़ा सा नीचे चला जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से चार्जिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट यहाँ पे जो प्रॉपर पोजीशन है वो नहीं मिल पा रहा है। अब यहाँ पे हम Case यूज़ किए हैं तो फिर भी नीचे से थोड़ा सा सपोर्ट मिल रहा है, अदरवाइज जो है ना यहाँ पे प्रॉपर पोजीशन नहीं मिल पाता है। तो उसी के लिए यहाँ पे जो है ना ये सिलिकॉन पैड दिया गया है। तो इस सिलिकॉन पैड के नीचे भी जो है ना आपको यहाँ पे एडहेसिव टेप मिलता है। इस एडहेसिव टेप का जो प्रोटेक्शन है इसको निकाल के आपको जो है ना यहाँ पे इस तरीके से इसको लगा देना है। अब यहाँ पे अगर हम अपने Samsung Galaxy Watch 6 को चार्ज में लगाते हैं ना तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये चार्ज भी हो रहा है एंड एकदम प्रॉपर पोजीशन पे चार्ज हो रहा है। तो यहाँ पे ऊपर नीचे ये नहीं होता है, मतलब परफेक्टली जो है ना मैग्नेटिक वायरलेस चार्जिंग पैड से ये चिपक जाता है। तो फ्रेंड्स यही था Samsung Galaxy Watch 6 का कुछ एक्सेसरीज, जिसमें इसका हम Case आपके साथ शेयर किए, Tempered Glass शेयर किए, दो का पैक एंड ये वायरलेस Charging Stand हम आपके साथ शेयर किए, जहां से आप इन तीनों ही एक्सेसरीज को परचेज कर सकते हैं। उनका लिंक हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। बाकी इन सारे ही एक्सेसरीज को अप्लाई करने के बाद अगर हम अपने वॉच को अपने रिस्ट पे पहनते हैं तो इस Case एंड Tempered Glass को अप्लाई करने के बाद जो रिस्ट पे लुक आता है वो कुछ इस तरीके का आता है। एंड Case तो हमको Samsung Galaxy Watch 4 सीरीज के साथ भी काफ़ी अच्छा लगता था, थोड़ा रगेड सा लुक देता था और आपको अच्छा ड्रॉप प्रोटेक्शन भी मिल जाएगा इन Case अगर आपका वॉच गिर जाता है तो। बाकी जहां से आप इन एक्सेसरीज को परचेज कर सकते हैं सभी का लिंक हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा, बिल्कुल फ्री है। Samsung Galaxy Watch 6 से रिलेटेड कोई भी आपका डाउट हो, क्वेरी हो, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद।